Prisha IAS की तरफ से आपका पुनः स्वागत है। हमारा ऐप Prisha IAS के नाम से प्ले स्टोर पे है, डाउनलोड करें और उसमें तमाम फ्री मटेरियल है, उसको फ्री में यूज करें। पेड कोर्स अलग है, तो आप App Download ज़रूर कर लें। फ्री में डाउनलोड होना है, उसमें फ्री में तमाम मटेरियल हमने डाल रखा है। अब सीधे आते हैं इंडियन इकोनॉमिक्स की क्लास पे, जो जी एस थ्री में आता है, और इस पर सौ में से पंद्रह क्वेश्चन तो इकोनॉमिक्स का मिनिमम रहता ही रहता है। आपको मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि हम जो पढ़ाते हैं वो मेरी खुद की ओरिजिनलिटी होती है। खुद की ओरिजिनलिटी होने से आपको क्या फ़ायदा है कि जो हम आइडिया या जो कंसेप्ट देते हैं वो आपके लिए भी ओरिजिनल बन जाता है। जो कितने लोग होंगे, पचास सौ दो सौ लोग होंगे हमारे साथ जुड़े हुए, तो वो उन्हीं को ना वो चीज़ ट्रांसफ़र हो रही है। यहाँ तो मास बहुत है, तो उन चीज़ों को समझिए और हमारी तरह आप भी अपने बुद्धि को, सोच को विकसित करिए कि भैया डिटेल नहीं लिखना है। एग्ज़ाम में भी जब आप लिखते हैं तो पॉइंट पहले एक रफ कहीं बना लेते हैं, ऐसे में या किसी में, या उसी क्वेश्चन पेपर के आगे दाएं बाएं, कि इस क्वेश्चन में मुझे क्या-क्या पॉइंट पे बात करनी है। ऐसे ही करते हैं ना, तो हम भी उसी तरीके से ऐसे पढ़ाते हैं ताकि आपको पॉइंट याद आ जाएगा। तो एलाबोरेट तो आप कर ही लेंगे, और एलाबोरेट आप इसलिए कर लेंगे क्योंकि हमारा लेक्चर जो है आप सुन रहे हैं खाली गौर से, तो आपके लिए बहुत पर्याप्त मटेरियल है उसमें। एनालिटिकल, क्रिटिकल, 360 डिग्री, उलट पुलट जैसे कहो वैसे हम आपको उदाहरण दे के बताते हैं, जिससे आपको दिक्कत ना हो, और उस टॉपिक पे आने वाले प्रश्न और आए हुए प्रश्न को रिफ्लेक्ट करते हैं। खैर, तो सीधे सीधे आते हैं वेरियस मार्केट इकोनॉमी पे, और इस पे आने से पहले पिछले साल यानी 2022 में IAS में जी एस थ्री के पेपर में क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन क्या आया था कि समावेशी विकास, इंक्लूसिव ग्रोथ, बाजार अर्थव्यवस्था के साथ संभव है? इतना ही क्वेश्चन है। फिर आगे लिखा है कि अर्थव्यवस्था या गरीबों की दशा सुधारने के लिए वित्तीय समावेश कितना जरूरी है और क्यों जरूरी है। इस पे क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन पेपर खुल जाएगा इस पे, इधर है ये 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 इधर गया G S two G S three I S C.
ये देखिए, ये 2022 का है, हैं? हाँ, 2022 में लेटेस्ट आया हुआ है क्वेश्चन, जो हमने आपको पिछले बार पढ़ाया भी था। और देखिए क्या कह रहा है, बाजार अर्थव्यवस्था, पहले तो ये ज-, ये शब्द है, समावेशी विकास, फिर आर्थिक विकास के लिए वित्तीय समावेश, तीन वर्ड है इसमें। तो इंक्लूसिव ग्रोथ क्या है ये समझ लीजिए, फिर बाजार, हाँ, मार्केट इकोनॉमी क्या है ये समझिए, फिर फाइनेंशियल इंक्लूजन समझिए। तो जब ये टर्मिनोलॉजी आपके समझ में आएगी तब ना लिखिएगा। तो बाजार अर्थव्यवस्था तो सीधा सीधा होता है डिमांड सप्लाई, जितनी चीज़ों की आपूर्ति हो रही है, जितनी चीज़ों की मांग हो रही है, आपस में उसकी डिमांड सप्लाई मिलती जुलती रहे और बाजार तय करेगा कि उसका द-, दर क्या होगा, उसकी उपलब्धता क्या होगी, जैसे उपलब्धता होगी उसके हिसाब से प्राइसिंग होगी। ये है बाजार। इन समावेशी विकास क्या है कि समाज के अपने तरीके से लिखिए, आप भी कुछ और सोच सकते हैं, समाज के सबसे निचले स्तर पर खड़े व्यक्ति का विकास, सबका साथ सबका विकास, ये है समावेशी विकास। और वित्तीय विकास क्या है, सॉरी वित्त समावेशी, वित्तीय समावेश क्या है कि सब आदमी को लोन, सब आदमी को वित्तीय मदद देश में मिले और वो भी कम से कम दर पे, ब्याज दर पे, यह है वित्तीय समावेश। दूसरा इसमें पॉइंट है कि वित्तीय समावेश का मतलब सब्सिडी या फ्रीबीज तक ही सीमित नहीं है। कई लोग कहते हैं कि सरकार क्यों फ्रीबीज बांटती है गरीब लोगों में, तो इसीलिए बांटती है क्योंकि सबका साथ सबका विकास, कल्याणकारी राज्य की स्थापना हो सके और उसमें सब्सिडी का प्रोविज़न है आर्टिकल थर्टी नाइन या किसमें है, तो इसलिए ये ज़रूरी है वित्तीय समावेश। अब आप ये नहीं कह सकते कि गरीबों को सब्सिडाइज या, या वो लोन जिसमें कुछ माफ़ हो जाता है, ऐसा लोन है प्रधानमंत्री रोजगार योजना में जिसमें 25% सब्सिडी है, छूट है। गांव में भी तमाम स्कीम्स है जिसमें लोन आप लेते हैं तो उसमें कितना परसेंट छूट है। वो प्रधानमंत्री घर योजना जो है उसमें भी 2 लाख रुपए की प्रधानमंत्री कोष से मिलता है। तो आप ये नहीं कह सकते कि साहब ये नहीं होना चाहिए। ये सब चीज़ें जो हमने एग्जाम्पल दे के बताया, इसको बोलते हैं वित्तीय समावेश, फाइनेंशियल इंक्लूजन। समझ रहे हैं? अगर ये नहीं समझेंगे तो कुछ नहीं समझ में आएगा। और इस वित्तीय समावेश में ग्रामीण या जो भी नगरीय क्षेत्र है उसमें जो लोग उपलब्ध हैं उनको लोन जो दिया जाता है उसमें सब्सिडी दिया जाता है, वो वित्तीय समावेश है। बकरी और गाय खरीदने के लिए जो सरकार मुफ्त कम पैसा देते हैं, सॉरी सब्सिडाइज धन देती है, वो है वित्तीय समावेश। आप ये नहीं लिखेंगे कि साहब ये गरीबों या सामाजिक आर्थिक विकास के नाम पे बर्बादी है, नहीं है बर्बादी। क्यों? क्योंकि वित्तीय समावेश माल्या और नीरव मोदी के साथ भी है। कैसे? जब उनका लोन माफ हो जाता है, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हो जाता है, ये क्या है? ये ये वित्तीय समावेश है, इंक्लूसिव फिनेंशियल इंक्लूजन है। तो आप ये मत दिमाग में खाली रखिए कि साहब वो सिर्फ गरीबों के लिए है। जितना नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है उसका क्या मतलब है? वित्तीय समावेश। नीरव मोदी का माफ कर दिया, विजय माल्या दस हजार करोड़ लेके चले गए, सहारा कई साल से जेल में थे, अब पता नहीं। तो ये सब वित्तीय समावेश है भाई। और सबसे बड़ी वित्तीय समावेश एनपीए है। ध्यान दीजिए मेरी बात पे, क्वेश्चन आ सकता है कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, बैंकों का नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स किस तरीके से वित्तीय समावेश की श्रेणी में माना जाएगा। अब देखिए कितना क्वेश्चन बन गया इस पे, इस पे क्वेश्चन और बनेगा। वित्तीय समावेश के लिए सरकार की क्या-क्या योजनाएं हैं, तमाम योजनाएं हैं, हर मंत्रालय की स्कीम्स है जिसमें वित्तीय समावेश की बात की गई है। और right from top to bottom, ध्यान दीजिए, right from Ambani Adani to common man on the lowest level of society, समझ रहे हैं? वित्तीय समावेश सबके लिए है। तो कहेगा कि बैंकों का नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स किस तरीके से वित्तीय समावेश की श्रेणी में माना जाएगा। जितने फिनेंशियल स्कीम्स बड़े छोटे मझोले लोगों के लिए चल रही है, वो सब वित्तीय समावेश की डेफिनेशन में कवर हो जाती है। और इनडायरेक्ट रूप से जब आप इससे क्वेश्चन पूछेगा कि एनपीए बैंकों का नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स किस प्रकार से वित्तीय समावेश की श्रेणी में माना जाएगा या नहीं, तो बिल्कुल माना जाएगा। वो भी उसी तरीके की छूट और सब्सिडी हो गई, वेवर हो गया, माफीनामा हो गया, ये भी तो वही चीज़ है। तो सरकार सिर्फ गरीबों के लिए नहीं, सबके लिए वित्तीय समावेश की संकल्पना को जन्म देती है। और उसका रीजन आपको हमने बताया, क्योंकि वो चीज़ें उपलब्ध है और सामने दिख रही है। बंद कहाँ से होगा? सेकंड।
तो हम आते हैं हम आते हैं अपने सिलेबस पे। जी एस थ्री में इकोनॉमिक्स है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, एनवायरनमेंट है, इकोलॉजी है, डिफेंस है, नेचर है, डिजास्टर मैनेजमेंट है। इतनी चीज़ जी एस थ्री में है। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो इकोनॉमिक्स और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से आते हैं, बाकी से भी आते हैं, एनवायरनमेंट, इकोलॉजी, डिफेंस, नेचर, वो भी हम पढ़ाएंगे। तो शुरू करते हैं ये मार्केट इकोनॉमी। मार्केट इकोनॉमी के क्या-क्या स्वरूप हैं ये हमने बताने का प्रयास किया है, और इसको फटाफट आप समझ लीजिएगा, कोई बहुत बड़ा इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। अब आप देखिए, ये टर्म्स को बस खाली याद रखिएगा कि ये कोई टर्म होता है, सीधा सीधा मीनिंग है। मोनोपोलिस्टिक रेलवे, आपको ऐसे देसी स्टाइल में बता रहा हूँ कि आप भूल ही नहीं सकते। तो एकाधिकारवादी अर्थव्यवस्था क्या है? बाजार अर्थव्यवस्था आप समझ गए कि जहाँ पर क्रय विक्रय मांग और पूर्ति के हिसाब से तय होता है, गवर्नमेंट का कोई वहाँ हस्तक्षेप नहीं होता है। आप चीनी खरीदने गए, दस किलो चीनी मार्केट में नहीं है, रेट बढ़ा देगा। चीनी बहुत आ गया, सब्जी टमाटर बहुत आ गया, चढ़ जाएगा, रेट घटा दिए, डिमांड एंड सप्लाई। तो ऐसी अर्थव्यवस्था जो मांग और पूर्ति के आधार पर तय होती है उसको बोलते हैं बाजार अर्थव्यवस्था। बात खत्म, इससे ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। एकाधिकारवादी क्या है? मोनोपोलिस्टिक, मतलब जिसका बाजार पर एक ही व्यक्ति है जो कंट्रोल कर रहा है, जैसे भारतीय रेल, कोई दूसरी रेलवे है ही नहीं। चाहे टिकट आपको दस रुपये में बेचे चाहे कहे हज़ार में बेचेंगे, वो तो सरकार का कंट्रोल है, इसलिए हज़ार में नहीं बेचती। नहीं तो आज भी टेम्पो से घर जाने का स्टेशन से जितना किराया है उससे कम किराया में आप दिल्ली से बेतिया और दिल्ली से जयपुर पहुंच जाते हैं। अल्पतंत्रवादी, नाम से ही लग रहा है अल्प, कुछ लोग, कुछ लोग इसको जो है चला रहे हैं। जैसे एयरवेज, एयर सर्विसेज में कितने लोग हैं? इंडिगो है, एयर, एक अपना एयर इंडिया था जो बिकी गया, एक इंडिगो के बाद ये गो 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 करके है, गो, पता नहीं उसका नाम क्या है यार, गो इंडिया, हाँ गुड, आप सेलेक्ट हो जाओगे पक्का, गो इंडिया है। तो कुछ लोगों के द्वारा पूरी बाजार को कंट्रोल किया जाता है। कुछ मैंने तीन चार पाँच आइए वेलकम, तो तीन चार पाँच जो है मुश्किल से सर्विसेज हैं। तो ये हो गया ओलिगार्क, ओलिगोपोलिस्टिक। और ये पूर्ण प्रतियोगिता, परफेक्ट कंपटीशन, मतलब कि जहाँ पे सेलर और बायर पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो। आप गए मार्केट में सब्जी खरीदने, तमाम दुकानदार हैं, जिससे चाहो खरीद लो, खूब सारे सेलर है, खूब सारे बायर है, उसे बोलते हैं पूर्ण प्रतियोगिता, परफेक्ट कंपटीशन। और ये जो है एकाधिकारवादी प्रतियोगिता वाला है, ये बड़ा टेढ़ा है। ये क्या कहता है, एग्जाम्पल याद रखिएगा, ये आता है कई बार। एकाधिकार प्रतियोगिता नाम से मैं बता देता हूँ क्या है कि आप के एफ सी खाइए, उसका एक अलग ब्रांड है, मोनोपोली है ना के एफ सी का, लेकिन कंपटीशन भी है, क्योंकि यहाँ पे एक ए एफ सी है, अंडमान फ्राइड चिकन, यहाँ पे सबवे है, तो यहीं पे बर्गर किंग है। ये है एकाधिकारवादी प्रतियोगिता। किसी और क्षेत्र में देख लीजिए, ये अरविंद है, ये रेमंड है, ये लाल इमली है। तो ये है एकाधिकार, उसको उस ब्रांड पे मोनोपोली है, लेकिन वो मोनोपोली किसके साथ है, दूसरे ब्रांडों के साथ। तो फर्क आ गया ना, एकाधिकारवादी प्रतियोगिता। नाम से बड़ा कंफ्यूज करता है कि एकाधिकार भी है, फिर प्रतियोगिता किस बात की। इस एकाधिकार और इस एकाधिकार में फर्क आ गया ना। वहाँ रेलवे है, अकेले मालिक है, कोई और पैरेलल कोई रेलवे है ये नहीं है। और यहाँ एकाधिकारवादी प्रतियोगिता है, तो जहाँ पे विभिन्न ब्रांड के लोग, ये कंपटी इस टाइप के ऑप्शंस आ जाते हैं, तो ये ज़रूरी है समझना। अब मोनोपोली तो ओनली बाय बायर, ये ये इसी का रूप है। तो ये सारी चीज़ें जो है बाजार अर्थव्यवस्था को अगर आप कैटेगरिकली देखेंगे तो एक हो गया परफेक्ट, सॉरी एक हो गया परफेक्ट मार्केट जो ये है, तो दूसरा हो गया इम्परफेक्ट। और ध्यान रखिएगा कि इम्परफेक्ट मार्केट जो है प्रैक्टिकलिटी में नहीं होता, ये सिर्फ नाम के लिए थ्योरेटिकली में होता है। और ये सब जो है परफेक्ट मार्केट है। ये एक टर्म कई बार आता है क्रेता और विक्रेता बाजार। क्रेता और विक्रेता बाजार में सीधा सीधा याद रखिए कि जहाँ पे क्रेता को मौज ही मौज हो, और जहाँ विक्रेता बाजार जहाँ विक्रेता की बहुत मौज हो। मौज का मतलब वो जिस रेट पे चाहे खरीदे, है कि नहीं। तो ये आता है क्रेता और विक्रेता बाजार, कहीं क्वेश्चन के बीच में डाल देगा कि क्रेता और विक्रेता बाजार किस तरीके से बाजार अर्थव्यवस्था को रेगुलेट करती है।
तो शब्दों का जाल है। बहरहाल ये आपको हमने बताया। आगे चलिए, मार्केट इकोनॉमी, उत्पादों का डिमांड और सप्लाई के आधार पर मूल्य निर्धारण, न कि सरकार के द्वारा। अब जब सरकार के द्वारा नहीं हो रहा है रेगुलेशन, न कि सरकार के द्वारा, ये प्री के क्वेश्चन में ये सेंटेंस रहेगा कि बाजार अर्थव्यवस्था से क्या अभिप्राय है या क्या समझते हैं, तो उसमें दे देगा ऐसे, न कि सरकार के द्वारा। तो आपको पता रहेगा कि डिमांड एंड सप्लाई का मूल्य निर्धारण जो है उत्पादों का, वो बाजार करता है on the basis of demand and supply, सरकार का कोई रोल नहीं है। टमाटर दस रुपये बिके या सौ रुपये बिके। अब क्या है कि जहाँ पर ये सरकार के द्वारा रेगुलेटर रेगुलेशन होने लगता है उसको क्या बोलते हैं? प्रशासित मूल्य बाजार, एडमिनिस्टर्ड प्राइस। ये पीसीएस में बहुत क्वेश्चन आया है। प्रशासित मूल्य व्यवस्था किस तरीके से समाज के गरीब वर्गों के लिए उपयोगी है, इसलिए है क्योंकि सरकार इसका रेट तय करती है। पेट्रोल, डीजल, खाद्यान्न के दुकानों पे गेहूं, चावल, तेईस प्रकार की चीज़ें हैं आज भी पीडीएस में, दलहन तिलहन सब है, लेकिन मिलता कम है। तो ये है मार्केट इकोनॉमी में इंटरप्रेन्योर्स को इंडिपेंडेंट काम करने का अवसर मिल जाता है। और ये सब देखिए, price fixing, licensing, quota, still intervention of government है जो हमने प्रशासित मूल्य बताया। तो आप इसको अगर पूछता है कि प्रशासित मूल्य का, प्रशासित मूल्य बाजार व्यवस्था का कौन कौन सा कंपोनेंट है, प्रशासित मूल्य बाजार व्यवस्था के अंतर्निहित घटकों, इनहेरेंट फैक्टर्स को डिफाइन करिए, तो ये है। तो अब आप समझ गए प्रशासित मूल्य क्या है, क्योंकि जहाँ पे प्राइस फिक्सिंग सरकार करती है, जहाँ पे लाइसेंसिंग की व्यवस्था सरकार करती है, कोटा का निर्धारण कितना बेचोगे, और गवर्नमेंट का हस्तक्षेप। क्लियर है मनीष? अगर कहीं डाउट हो तो पूछ लेना। आगे बढ़िए, ऑर्गन्स ऑफ मार्केट इकोनॉमिक्स, बाजार अर्थव्यवस्था के क्या क्या ऑर्गन है, क्या क्या अंग है, क्या क्या कंपोजिशन है, ये आता है ये क्वेश्चन, समझ रहे हो। बाजार अर्थशास्त्र में बाजार अर्थव्यवस्था के विभिन्न ऑर्गन्स को डिफाइन करें और ये बताएं कि क्या उन घटकों को हटा देने से बाजार अर्थव्यवस्था पर कोई प्रभाव पड़ेगा, ये क्वेश्चन ऐसे बनेगा। तो पहला ऑर्गन है निवेश, पहला ऑर्गन है निवेश।
बाजार तो तभी टिकेगा ना जब पहले पैसा आएगा इन्वेस्टमेंट के लिए। तो बाजार का जो ऑर्गन है निवेश, ये सबसे पहली शर्त है। अब देखो इसी से क्वेश्चन आगे बढ़ गया निवेश में कि निवेश किस टाइप का, प्योरली गवर्नमेंट का या प्योरली प्राइवेट का या प्योरली पीपीपी का, इन दोनों का, दिस प्लस दिस। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है इकोनॉमिक्स में इसी साल जीएस थर्ड में कि क्या पीपीपी की आवश्यकता देश में क्यों है, और अगर है तो उस पीपीपी से रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास में क्या योगदान रहा, उसका एग्जामिन करिए। ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो निवेश जो है आपको तीन तरीके से हो सकता है, गवर्नमेंट के द्वारा, प्राइवेट के द्वारा या दोनों का कंबाइंड रूप के द्वारा। निवेश चाहिए, पैसा इन्वेस्टमेंट चाहिए, और उसी पैसे को मनीष, उसी पैसे को हम क्या बोलते हैं, पूंजीगत व्यय। ध्यान देना, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि पूंजीगत व्यय और राजस्व व्यय में क्या अंतर है, और किसी आर्थिक विकास की गति को कम या ज़्यादा करने के लिए पूंजीगत व्यय किस सीमा तक उपयोगी है। अब लीजिए, तो निवेश मतलब पूंजीगत व्यय भी हो गया, कैपिटल एक्सपेंडिचर, बिना इसके तो कुछ होगा नहीं। इसी निवेश को हम जो करते हैं तो उसको बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये सारी चीज़ें एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है, जो मैंने आपको आने वाले संभावित प्रश्नों की रूपरेखा में बता दे रहे हैं कि उसको ऐसे ही पूछेगा घुमा के, सीधा तो पूछता नहीं UPSC. या इस पे अगला क्वेश्चन बन जाएगा कि पूंजीगत व्यय पीपीपी मॉडल में अपनी रिलीवेंस रिफ्लेक्ट करती है, ये क्वेश्चन बन सकता है। तो कुछ भी हो, ये सब चीज़ें मिला के निवेश है। क्लियर है? कितना भी घुमाए घूमने का नहीं है। पब्लिक, प्राइवेट और दोनों का मिला दिया तो पी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनर, और इनके द्वारा जो भी निवेश किया जाएगा वो पूंजीगत व्यय होगा, और उसी कंपनी को चलाने के लिए जो खर्च होगा वो राजस्व व्यय होगा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, वेरिएबल कॉस्ट हो गया वो। कोचिंग चलाने के लिए जो खर्चे डेली आ रहे हैं वो रेवेन्यू व्यय हो गया। तो क्वेश्चन ऐसे बनता है, तो खाली सीधा सीधा पढ़ा देने से काम नहीं बनेगा जब तक हम आपके दिमाग को न झकझोरे कि आप ऐसे सोचिए कि क्वेश्चन ऐसे भी घुमा के दे देगा।
कहने के लिए साहब पाँच पॉइंट है और एक पॉइंट पे लेक्चर देने बैठिए तो घंटों लग जाएंगे अगर ठीक से पढ़ाना है तो। इसीलिए हमने अपनी क्लास की संख्या डिफाइन कर दी है कि इकोनॉमिक्स की क्लास कितनी होगी, कितने घंटे की, हिस्ट्री की क्लास कितनी होगी, साइंस की कितनी होगी। तो कहने के लिए एक एक शब्द कुछ लिखा ही नहीं है इसमें। और मैं अपनी इस कोचिंग के माध्यम से आपको खुद अपने लेवल पे तैयार करना चाहता हूँ कि आप खुद सोचें, खुद क्वेश्चन बनाएं। कल बी, बी, BPSC के चेयरमैन का मैं एक इंटरव्यू देख रहा था यूट्यूब पे, बोले वही बोला जो मैं बोलता हूँ, ऐसा लगा जैसे कि टेप रिकॉर्डर चल रहा हो। बोला हमको ये थोड़ा ना चाहिए कि आप कितना पढ़ के, कितना किताब पढ़ के आए हैं, आप हमको बताइए बिहार का बाढ़ समस्या कैसे ठीक करिएगा कलेक्टर बन के, अगर आप नहीं बता सकते तो आपको क्यों सेलेक्ट करें, ऐसे बोल रहा था। और किताब पढ़ के चले आते हैं सब, कोचिंग वाले वही किताब पढ़ा देते हैं। अरे कुछ सोचो भाई, कलेक्टर तुमको क्यों बनाए, बिहार की समस्या है बाढ़, बताओ कुछ तरीका बताओ, सुझाव, कुछ क्रिएटिविटी लाओ। ये क्वेश्चन कह रहा है, ऐसे पूछूंगा मैं। चेयरमैन बोल रहा है कि आपसे क्या उम्मीद है। बोला कभी अपना दिमाग से तो लिखो, मौलिक आंसर रट के चले आते, इसलिए ऐसे रखा हूँ। बोला कि ऐसे एक नहीं आएगा, दो या तीन मिनिमम होगा। कहता है अड़तीस नंबर का सवाल है तो डेढ़ सौ वर्ड लिख के चले जाते हो, कुछ है ही नहीं तुम्हारे अंदर। ये कोचिंग वालों को भी वो एब्यूज कर रहा था इनडायरेक्टली कि ये सब भी क्या बकवास पढ़ा देते हैं, बच्चों की मौलिकता को नष्ट कर देते हैं। जो मैं कहता हूँ, मैं पढ़ने के लिए तो किताबें यहाँ रखी, उठाइए पढ़ लीजिए, लेकिन चीज़ों का जवाब कैसे देंगे अपनी ओरिजिनलिटी के साथ, या कोई ऐसी कोचिंग जो आपकी ओरिजिनलिटी को झकझोरे हिलाए, तब ना मज़ा है, अदरवाइज क्या मज़ा है। वो हम निवेश को पढ़ा के चले, आपको तो सब मालूम ही होगा, किताब में लिखा है निवेश का मतलब क्या होता है। निवेश का मतलब इन्वेस्टमेंट होता है, चाहे अपने जेब से लगाओ चाहे बैंक से लोन लेकर लगाओ। वित्तीय समावेश पढ़ा चुके हैं, वित्तीय समावेश की संकल्पना आपको ऋण दिलाने के लिए पर्याप्त आधार है, पर्याप्त संसाधन है। तो वही बोल रहे थे चेयरमैन साहब, हमको ऐसे लोग नहीं चाहिए भाई। तो मैंने कहा कि जो मैं बोलता हूँ कि we are making bureaucrats not professor, बोल रहा था वो कि हमको ऐसा लोग नहीं चाहिए। <laughs> तो सरकार या कॉमन सेंस को कहती है प्रमोट करो भाई, तो निवेश में हमने बहुत सारे बातों को घुमा के बताया, सीधा बताया और कैसे क्वेश्चन बनेगा ये बताया। अब आइए मूल्य पे, ये मार्केट इकोनॉमिक्स के अंग है। इस पे भी एक क्वेश्चन आया था या कहीं पढ़ा था कि मार्केट इकोनॉमिक्स के विभिन्न अंगों में से महत्वपूर्ण अंग जो इकोनॉमिक्स की आत्मा कही जाती है पर प्रकाश डालें। अब आप घूम जाइएगा कि ऐसे तो पढ़े ही नहीं आ रही, कौन सा अंग उसका आत्मा है भाई, क्यों अनुज? तो आप वहाँ तो सोचने में दो घंटे लगा देंगे, दस मिनट लगा देंगे, यार निवेश मूल्य सरकारी नीति कच्चा माल मांग पूर्ति रट के गए होंगे। अब ये तो बताया नहीं किसी ने कि उसमें से कौन आत्मा है, सोल है अर्थव्यवस्था की। तो इसमें से आपको छांटना पड़ेगा ना कि सबसे सोल निवेश है कि मूल्य है कि कौन सा है। अब इसी में से छांटना पड़ेगा तो कौन छांटिएगा यार? हर आदमी, अच्छा ये हर आदमी थोड़ा बहुत डेविएट तो होगा ही, लेकिन इसमें सबसे पहला पॉइंट जो लिखा है वही आत्मा है। जब पैसा ही नहीं होगा देश में आपके पास तो कारोबार क्या शुरू करिएगा? तो देश की सामाजिक आर्थिक विकास के लिए, अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए वित्तीय समावेश, फाइनेंशियल इंक्लूजन क्यों परिहार्य है, अपरिहार्य है, अपरिहार्य है, अनअवॉइडेबल क्वेश्चन बन गया। तो निवेश हमने बताया, फिर मूल्य पे आ जाइए। और आपको सुन के ताजिब होगा कि ये सब चीज़ें मैं क्यों बता दे रहा हूँ कि क्या हो सकता है, क्योंकि हम लोग इस चीज़ को डील करते हैं डे बाय डे, शासन सत्ता में, नौकरशाही में, सचिवालय मंत्रालय में। अब मूल्य की बात आई तो मुझे ध्यान आ गया कि लॉजिस्टिक के क्षेत्र में, लॉजिस्टिक के क्षेत्र में मूल्य जो है इतना ज़्यादा है कि लॉजिस्टिक्स अपने आप में जीडीपी में तेरह परसेंट योगदान कर रही है। ये खुश होने की बात नहीं है, ये अर्थव्यवस्था के मूल्य में जुड़ा हुआ है लॉजिस्टिक। तो बहुत से बच्चे खुश होंगे, अरे साहब तेरह परसेंट दे रहा और क्या चाहिए। अरे बुद्धिमान व्यक्ति, ये सोचो कि ये गलत है। क्यों गलत है? इसलिए गलत है तेरह परसेंट क्योंकि ये लॉजिस्टिक कॉस्ट जो डिराइव्ड डिमांड है प्रोडक्ट का, उसकी लागत को बढ़ा दे रहा है। ये नहीं समझ रहे हो? कोई भी प्रोडक्ट बनेगा तो डिराइव्ड डिमांड क्या होगी? परिवहन, लॉजिस्टिक।
लॉजिस्टिक डिमांड ये सब, ये तो है ही डिराइव्ड डिमांड, उसी चीज़ की वजह से पैदा हुई। अगर पैदा ही नहीं होती तो वो भी नहीं पैदा होता, वो तो छोटा भाई बहन है ना। तो आप कहेंगे साहब मूल्य में लॉजिस्टिक कॉस्ट तेरह परसेंटेज बड़ी खुशी की बात है, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये आपके प्रोडक्ट की लागत को बढ़ा देता है। जब प्रोडक्ट की लागत सौ रुपये थी तो वो सौ रुपये के बजाय अब उसकी लागत तेरह रुपये और जोड़ दीजिए ना, तेरह परसेंट योगदान दे रहे थे एक नट से थंब रूल, तो अब ये पड़ गया एक सौ तेरह का। अब आप सोचिए इसका एक्सपोर्ट कैसे होगा, निर्यात कैसे होगा, कहाँ से फॉरेन एक्सचेंज आएगा? नहीं टिकेगा ना बाजार में। कहेगा बैठ चाइना का माल तो एक सौ तीन रुपये में मिल रहा है, तुमसे कौन खरीदेगा एक सौ तेरह में? ये तो हुआ लागत सौ प्लस तेरह। हम तो इसकी प्राइसिंग की बात ही नहीं कर रहे हैं अभी कि एक सौ तेरह में एक रुपया मुनाफा तो लोग है, क्यों संता? तो एक सौ चौदह हो गया ना। सरकार परेशान है कि इसको कैसे घटाएं जिससे हमारा निर्यात बढ़े और डॉलर आए। तो इसके लिए सरकार ने अभी एक स्कीम शुरू की है जो IAS में इसी साल आया था कि प्रधानमंत्री द्वारा जारी की गई गति शक्ति कार्गो टर्मिनल क्या है और ये अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए किस तरीके से उपयोगी है। ये IAS में इस साल क्वेश्चन था। अब आप देखिए कि ये समस्या का समाधान सरकार कैसे कर रही है। तो जीसीटी में क्या होगा, अब आगे आइए। जीसीटी में जगह जगह वेयर हाउस बन रहे हैं। अब क्वेश्चन पूछ देगा कि भारत सरकार द्वारा गति शक्ति का नाम छोड़ देगा, कहेगा कि लॉजिस्टिक्स प्रबंधन के लिए जिम्मेदार, लॉजिस्टिक प्रबंधन की समस्या को दूर करने के लिए आप क्या उपाय सुझाएंगे और सरकार इस समय उस पर क्या काम कर रही है, विवेचना करें। हो गया। अब आप घूमते रहिए कि यार ये लॉजिस्टिक कहाँ से आ गया और उस पर क्या काम चल रहा है, तो ये पूरा न्यूज़ में रहता है। जो मैंने बोला कि न्यूज़ जब पढ़ेंगे तो हम कनेक्ट कराएंगे। गडकरी जी के तमाम बयान है जीसीटी को लेकर के, जिसपे पैंतीस जीसीटी पूरे देश में एनएचआई बनवाएगा, National Highway Authority of India, जिसमें एक जगह काम चल रहा है आसाम में, देश भर में, और चार सौ से ज़्यादा भारतीय रेल बनवाएगी। और एक लॉजिस्टिक टर्मिनल क्या होता है, बेसिकली एक बहुत बड़ा यार्ड है जहाँ पे कंटेनर रखे जाते हैं, उतारे जाते हैं, वेयर हाउसिंग है, उसी को लॉजिस्टिक बोलते हैं। अब लॉजिस्टिक में दवा दारू हॉस्पिटल, पेट्रोल पंप, बड़ा सा एरिया होता है, 500 एकड़ 600 एकड़ का, सब चीज़ें वहाँ उपलब्ध होती है। ट्रक वाला जाता है, वहाँ रेस्ट करता है, दूसरा ड्राइवर लेके चला जाता है, तो कॉस्ट घट जाती है क्योंकि ट्रांजिट टाइम कम हो गया। तो इकोनॉमिक्स को जब आपको ऐसे पढ़ाया जाएगा मिला करके 360 डिग्री, तब आपसे कोई क्वेश्चन छूट नहीं सकता। और आप ऐसे जो है इकट्ठे किसी किताब में पढ़ नहीं सकते, ये मेरा दावा है। क्यों अनुज? कहीं मिलेगा नहीं इकट्ठे, मिलेगा टुकड़ों टुकड़ों में, आप जोड़ते रहिए बैठ के। तो ये मेरा एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ इस, इस तरीके से, अदरवाइज मैं भी नहीं पढ़ा पाता। तो एक एक्सपीरियंस 25 साल का होने का ये फ़ायदा है। आप मूल्य निर्धारण समझ गए कैसे होगा और इसका क्या महत्व है। उत्पादों का मूल्य वृद्धि में जिम्मेदार सबसे बड़ा कारक कौन सा है? लॉजिस्टिक कॉस्ट, लागत बढ़ गई ना, तेरह परसेंट अकेले लागत बढ़ा दे रहा है, तो सोचिए बाकी कंपोनेंट कहाँ से रिड्यूस होगा। चाइना का निर्यात अपने देशों में उसका आयात क्यों है ज़्यादा? लॉजिस्टिक कॉस्ट। हमारे संसाधन, हमारे प्रोडक्ट उससे महंगे क्यों हैं? मैन पावर कॉस्ट। क्योंकि इंडिया और चाइना के मैन पावर आउटपुट में तीन गुने का फर्क है। वो सौ किलो उठाता है, हमारा आदमी तैंतीस किलो उठाता है दिन भर में बोझा, बस। अब आप देख लीजिए, ये डाटा याद रखिए, उसका यील्ड हमसे चार गुना है फसलों का। क्यों? मेहनती लोग हैं, टेक्नोलॉजी है। जबकि वहाँ 97 परसेंट ज़मीनें वहाँ भी पीस मिल में है, वहाँ भी जोतों का आकार डेढ़ से दो हेक्टेयर है। ये नहीं कह सकते कि वहाँ बहुत बड़े बड़े जोत के आकार है, ये याद रखिएगा चाइना का मॉडल। और वो सक्सेस क्यों है? क्योंकि चाइना में पानी पटाने के लिए भी एक ग्राम सभा से एक व्यक्ति चुना जाता है जिसको बोलते हैं वाटरमैन मैनेजर। वो उतना ही पानी देता है जितना कि आपके खेत को ज़रूरत है, ड्रिप इरिगेशन टाइप का, मतलब जितनी ज़रूरत है वो उतना ही देगा। तो मूल्य आप समझ गए, मूल्य क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ये मूल्य जो है लागत मूल्य है, जो प्रोडक्ट की कीमत, प्रोडक्ट को बनाने में जो मैन, मटेरियल और मशीन जो लगा, उसका जो लागत है वो जो है उसमें जुड़ जाता है। तो ये मूल्य लागत मूल्य की बात करता है कोई भी अर्थव्यवस्था।
वो विक्रय मूल्य की बात नहीं करता, ध्यान रखिएगा। विक्रय मूल्य तब आएगा जब लागत के बाद सौ रुपये के बाद उसमें हमने एक रुपया जोड़ दिया तो ये बन गया प्राइस, एक सौ एक रुपया विक्रय मूल्य या प्राइस जिसे कहते हैं। इससे कम में तो बेचेगा नहीं, तो इसलिए मूल्य निर्धारण के लिए ये सब जो चीज़ें हम बताएं, मेन मटेरियल, मशीन और लॉजिस्टिक और दिस दैट कॉस्ट ज़रूरी है, जिससे जो है मार्केट में उत्पाद का लागत कम रहे और, और उसका विक्रय मूल्य उसी हिसाब से भी कम रहे। नहीं तो चाइना तो बाजार घेर ही रहा है अपना। तीसरा है सरकारी नीति। सरकारी नीति का मतलब आप समझते हैं गवर्नमेंट पॉलिसी। गवर्नमेंट पॉलिसी कई बार बहुत फेवर में आ जाती है और कई बार बहुत ही डिसफेवर में आ जाती है। अब हमसे ज़्यादा इस, इस टॉपिक पे कोई भाषण नहीं दे सकता, क्योंकि हम लोग रोज़ यही देखते हैं। और इसका रीज़न क्या है, इस भाषण बड़ा ढंग से सुनिएगा आप लोग, भा-, भाषण जो है ढंग से सुन लीजिएगा तो पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। पॉइंट लिख लीजिए भले। सरकारी नीति अनुज क्यों जिम्मेदार है? क्योंकि ब्यूरोक्रेसी में हम लोग विजिलेंस के सीबीआई से डरते हैं। क्यों डरते हैं? ये क्वेश्चन अलग बनेगा, इसलिए डरते हैं। देखो मैं प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ जो आप समझ लीजिए। सरकार में अकाउंटेबिलिटी नाम की चीज़ नहीं है। आप दिन भर में कुछ काम मत करिए, कोई नहीं पूछेगा, लेकिन एक काम आपने गलत कर दिया, आपकी ज़िंदगी नरक हो गई। तो सरकारी सेवक क्या सोचते हैं कि भेज दो लाल बाबू के पास फाइल भेज दो। वो शटल की तरह काम करते हैं, अधिकांश, सब नहीं, अधिकांश लोग, और इस बात से डरते हैं कि हम क्यों फंसें, हम क्यों ऐसी नीति बना दें जिससे अदानी अंबानी या किसी कॉरपोरेट जगत के फेवर में हो। तो ऐसी नीति बनाने से कतराते हैं, वही मन में फियर रहता है। हालांकि सरकार ने उन सेवकों के लिए भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम 2018 में प्रोटेक्शन दिया है, राइट फ्रॉम चपरासी टू सेक्रेटरी। पहले ज्वाइंट सेक्रेटरी एंड अबव था, जो हमारे एसएजी कमिश्नर लेवल के जैसे हम लोग हैं। तो सरकारी नीतियाँ, ये जो मार्केट इकोनॉमिक्स का बहुत बड़ा एक रेगुलेटर है। सरकार कभी भी कोई नीति ऐसे नहीं बनाती। आपको पता होगा पॉलिटिकल में एक क्वेश्चन और आया था कि सरकारी नीति बनाने के लिए क्या मंत्री भारत में जिम्मेदार है?
ये क्वेश्चन ज्योग्राफी में घुस गया नहीं है, झेलिए सेक्रेटरी महोदय। कोल, कोल स्कैम में गुप्ता जी सेक्रेटरी रिटायरमेंट के बाद भी टेकअप हो गए, और उस पर सुप्रीम कोर्ट या किसी कोर्ट ने कहा कि अगर आपने किसी नीति को लागू होने से नहीं रोका तब भी आप जिम्मेदार हैं। लागू होने से नहीं रोका, उल्टा लागू होने के लिए नहीं, आपने रोका क्यों नहीं, इस पर टेकअप हो गए। तो अब बताइए ऐसे माहौल में सरकार के आदमी, अधिकारी, कर्मचारी कैसे नीति बनाएंगे? वो हमेशा नीति ऐसा बनाते हैं जिससे ये सिद्ध न हो जाए कि मैं कारपोरेट के सपोर्ट में काम कर रहा हूँ। इस चीज़ का ध्यान रखते हैं हम लोग। और जब इस चीज़ का ध्यान रखते हैं तो होता क्या है कि चीज़ें जो है नहीं बन पाती है। भारत में रेलवे में प्राइवेट ट्रेन ऑपरेटर लाने की बात हो रही थी, बारह पॉइंट डिसाइडेड थे, पेयर डिसाइडेड था, लेकिन ये प्राइवेट ट्रेन ऑपरेटर आज तक नहीं आए। बहुत मीटिंग हुई, उन्होंने कहा यार ये तुम्हारे फेवर में है सरकार के, हम क्यों आएंगे, हमें तो गारंटी चाहिए ना रिटर्न पे। तो सरकारी नीति कैसे जिम्मेदार है ये मैंने आपको बताया। आप उसमें दो बातें खाली लिखिए सरकारी नीति में। एक पहला, नो अकाउंटेबिलिटी, कोई जवाबदेही नहीं है किसी की, जवाबदेही अलग हो गया ना, और रिस्पॉन्सिबिलिटी उत्तरदायित्व तो अलग हो गया, ये तो आप समझते ही होंगे। तो no accountability but lot of responsibility if it occurs negative या फॉल फॉल्टी। अगर कुछ गड़बड़ हो गया तो गए बेटा, आप नहीं किए बहुत बढ़िया। एक मेरा सीनियर ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल का ऑफिसर था, कहना तो नहीं चाहिए, वो क्या करता था, फाइल पे जैसे हमने लिखा कमिश्नर, तो वो नीचे उसके बगल में डी वाई लिख देता था, डिप्टी कमिश्नर, कहेगा उससे पहले चेक करा। सरकार ने तमाम प्रोसीजर चेंज करके तीन चार पाँच लेयर कर दिया फाइलों का, ई ऑफिस हो गया, कुछ नहीं। वो इसीलिए डरता है सरकारी अधिकारी कि भाई वो काम करेगा फंसेगा तो कौन बताएगा। तो सरकारी नीति जिम्मेदार है, क्योंकि नीतियाँ जो है बाजार के पक्ष में, कॉरपोरेट के पक्ष में बहुत कम बनती है और सरकार के पक्ष में ज़्यादा बनती है, क्योंकि उसमें अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात जुड़ी हुई है। अतः सरकारी नीति अगर फेवरेबल नहीं होगी कॉरपोरेट के तो वो पैसा क्यों लगाएगा भाई। उदाहरण के तौर पे प्राइवेट ट्रेन ऑपरेटर अभी तक कोई नहीं आया, चार साल हो गए। आप लिख सकते हैं कि सरकारी नीति क्यों जिम्मेदार है कि भारत में, भारतीय रेल में पीटीओ के लिए, प्राइवेट ट्रेन ऑपरेटर के लिए आज तक कोई, कितनी मीटिंग हम लोगों ने कर ली, कुछ नहीं हुआ। दूसरा एग्जाम्पल, लैंड मोनेटाइजेशन के केस में सरकार की जो नीति है वो भी फेवरेबल नहीं है खरीदार के, तो वो भी मोनेटाइजेशन जो आया है वो हो नहीं पा रहा है, एसेट्स मोनेटाइजेशन, लैंड मोनेटाइजेशन। आगे बढ़िए, कच्चा माल।
ऐसा अब अब आप देखिए कच्चा माल, बोर तो नहीं हो रहे? <laughs> बो, बोर हो गए तो सम बता देना। खैर अब कच्चा माल के हालत देखिए देश में क्या है। ये सब चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हम सरकार में कच्चा माल जैसे कोयला, अपने यहाँ का कोयले की क्वालिटी ख़राब है, वो इतना टेम्परेचर जनरेट नहीं करता। आपको तो मालूम होगा एंथ्रासाइट बिटुमिनस कौन कौन कोल है। 10 से 12 परसेंट कोल भंडार ही इंडिया में ऐसे हैं जो ज़्यादा उपयोगी हैं for power generation, thermal power generation. अब देखिए कि अपने देश में थर्मल पावर स्टेशनों को चलाने के लिए जो कोयला है वो 15-20 परसेंट कोयला ही उस पर्पज़ के लिए है, बाकी सब स्टील बनाने में काम आते हैं। अब कच्चा माल कहाँ से मिलेगा? ऑस्ट्रेलिया से। कच्चा माल कहाँ से मिलेगा? मोजाम्बिक से, इंडोनेशिया से, अभी आ रहा है सब ये। अब यहाँ पे क्या है कि आपको कच्चा माल अपने यहाँ मिलेगा नहीं, दूसरे देशों से आप लाएंगे तो कच्चा माल की कीमत बढ़ गई ना, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ गई। पहला बात ये मैंने एग्जाम्पल दिया कि ऐसा होता है, कोयला का रेफरेंस लिख सकते हो। दूसरा रेफरेंस दे रहा हूँ कि चाइना से जो माल आता है कॉटन, विस्कोस कॉटन, देखो एक टर्म और आ गया, what is viscose cotton. ये क्वेश्चन पक्का आएगा क्योंकि इस समय बर्निंग है चाइना और इंडिया के बीच में, आप कहीं सुने नहीं होंगे, कहीं अखबार में दो शब्द रहा होगा। विस्कोस कॉटन का मतलब होता है ऐसा यार्न, ऐसा सूत जो बांस के लुगदी से बनाया जाता है और इतना सॉफ्ट होता है वो कि आप देखेंगे तो कहेंगे यार ये तो रुई फेल है, रुई तो फिर भी थोड़ा रफ होता है। तो विस्कोस कॉटन केमिकल मिला करके बांस का लुगदी बना के बनाया जाता है और वो बड़ा फाइन चमकीला टाइप का, शार्प उस टाइप का दिखता है, ब्राइट टाइप का, फूल भी ऐसे ही आता है। तो मेरा कहना यह है कि कच्चा माल आप इंडिया में कॉटन की कमी हो गई है, इंडिया में जूट की कमी हो गई है। पहले कॉटन पे रहते हैं, जूट पे बाद में आते हैं। तो कॉटन जो है हमारे यहाँ नहीं है जितना पैदावार होना चाहिए, जितनी ज़रूरत है, तो हम लोग विस्कोस कॉटन चाइना से लेते हैं। और ये अगर इंडिया का नक्शा हम बनाए थोड़ा सा जस्ट ऐसे, तो ये है गुजरात, ये है तमिलनाडु, चाइना से जो माल आता है इस तरफ से, वो ऐसे यहाँ आता है, मुंद्रा सॉरी तूतीकोरिन, और तूतीकोरिन से फिर ये माल यहाँ जो है यार्न बन जाता है, लुगदी कर उसको कॉटन को यार्न बना देता है, और यार्न बना के तेरह दिन में ये इंडिया से होते ऐसे यहाँ आता है, कहाँ? मुंद्रा, गुजरात। और इस गुजरात में फिर अरविंद की और रेमंड की जो मिले है वो कपड़ा बनाती है। अब बताइए, कच्चा माल के देश में उपलब्धता एक तो अपर्याप्त है, पर्याप्त नहीं है, दूसरा इसको लाने का जो खर्चा है वो इतना ज़्यादा है कि प्रोडक्ट की कॉस्ट बढ़ जाती है। अब दूसरा क्वेश्चन सुनिए, इसी पे आ गया दिमाग में, पब्लिक सेक्टर के रूप में भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के वित्तीय घाटे के क्या कारण है? तो बी एच एल हटा दीजिए, कुछ और, केवल पब्लिक सेक्टर कहिए कि केंद्रीय सार्वजनिक उपक्रमों को क्रमशः घाटे में घाटे में लगातार बढ़ने के क्या कारण है? सबसे पहला कारण है कच्चा माल है। बी एच एल इसलिए डूब रही है, टेक्नोलॉजी नहीं है, कच्चा माल नहीं है, कच्चा माल इंडिया में महंगा है। तो कच्चा माल भी युक्ति युक्त दर पे होना चाहिए, अदरवाइज प्रोडक्ट की कॉस्ट बढ़ जाएगी और सेलेबल प्राइस बढ़ जाएगा, हम मार्केट में कम्पीट नहीं कर पाएंगे, खासतौर से एक्सपोर्ट में। डिमांड एंड सप्लाई आपको मालूम है, मांग पूर्ति पहले ही बता चुके हैं। आप ऐसी चीज़ बनाइए अर्थव्यवस्था में जिसकी यहाँ पे डिमांड हो। अब आप ऐसी चीज़ मत बनाइए जिसकी डिमांड ही बहुत कम है, तो वो सीधा सीधा है, क्या डिमांड है और कितने लोग ऑलरेडी पहले से है। अगर वो गैप है, रिसोर्स गैप बोलते हैं असेसमेंट, तो रिसोर्स गैप असेसमेंट ये टर्म आता है, कह देगा what do you mean by resource gap assessment. अब आप <laughs> सोचेंगे यार ये क्या पूछ दिया, and how do you overcome on it. तो रिसोर्स गैप असेसमेंट जो है, संसाधनों का जो अंतर है वो संसाधनों का अंतर इसलिए है क्योंकि हमारे पास डिमांड है तो सप्लाई नहीं है, सप्लाई है तो डिमांड नहीं है, मिसमैच हो रहा है। इसलिए परफेक्ट मार्केट कंडीशन के लिए दोनों में इक्विलिब्रियम संतुलन जरूरी है। और संतुलन कैसे होगा, ऊपर की चीज़ें जिम्मेदार है। और लास्ट है इसका रेगुलेटर, ये तो और भयंकर है, यही तो सब सत्यानाश पीटे हुए हैं। उन्नीस सौ इक्यावन इक्यानवे से एलपीजी शुरू हुआ, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, यही है ना, एलपीजी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस वाला।
और आज भी वो सफल नहीं है अनुज, देखो तीस साल हो गया, इकतीस साल, आज भी एलपीजी कंसेप्ट जो है सफल नहीं है। ये क्वेश्चन भी आया है BPSC में और IAS दोनों में कि सरकार की उदारवादी उन्नीस सौ इक्यानवे से प्रचलित उदारवादी अर्थव्यवस्था नीतियों का सफल क्रियान्वयन या सफल परिणाम क्यों नहीं दिखाई पड़ते हैं? अरे तो कहाँ से दिखाई पड़ेंगे, ये तो अभी भी खड़े हैं महोदय विनियामक रेगुलेटर। कहने के लिए हमने वो कह दिया कि साहब वो इंस्पेक्टर राज खत्म हो गया। कहाँ खत्म हो गया? आज भी वही हालात है। आज भी इस देश में रूल है कि कोई भी काम आप शुरू करेंगे तो तीस दिन के अंदर उसको रजिस्ट्रेशन कराएंगे सरकार के यहाँ। अब आप सोचिए क्या ज़रूरत है। चाइना और सिंगापुर में क्या होता है, ये सुन लीजिए भाषण, बहुत काम आएगा। अपने यहाँ विनियामक जो हमने बोला ये बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि इंस्पेक्टर राज कहीं ख़त्म नहीं हुआ है। आज भी लाइसेंस लेना पड़ता है, चाहे आप दुकान ही क्यों ना खोलना जा रहे हो। शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट आज भी जिंदा है। आप दुकान खोल के देखिए, तीस दिन के अंदर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो दुकान में बंद कर देगा आप। पहला। दूसरा, रेगुलेटर के रूप में आपको लाइसेंस लेना पड़ता है आज भी। क्यों लेंगे लाइसेंस भाई, हम क्यों जाएंगे सरकार के पास? एलपीजी में ये सब चीज़ें हटाई गई थी, inspector Raj, licence Raj, easy to ease to ease to do business, क्या क्या ईज हुआ? कुछ नहीं हुआ। तो ये सब चीज़ें उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भी अगर बनी हुई है तो इसका मतलब विनियामक की भूमिका जो है जिस उद्देश्य के लिए बनाई गई थी वो नहीं है और अपने उद्देश्यों को प्राप्त नहीं कर पाया है, क्योंकि ये सब चीज़ें आज भी है। एलपीजी वाला क्वेश्चन कि क्यों नहीं हुआ, उसका रीज़न ये है। और दूसरा दूसरा चीज़ इसमें देखिए कि एक चीज़ और है, सिंगापुर और चाइना का मुझे याद है कि वहाँ पे आप कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो काम शुरू करिए, काम शुरू करिए, वर्क स्टार्ट करिए बिना किसी लाइसेंस के। अब आगे सुनिए मज़ा वहाँ क्या है कि काम शुरू कर दीजिए, उसके बाद सरकार के कोई आदमी आएगा, बधाई देगा, कहेगा बाबूजी ये फॉर्म भर दिए, साइन कर दीजिए, आपका दुकान का रजिस्ट्रेशन हो गया। ये है सिस्टम। अरे भाई इंटरप्रेन्योरशिप कैसे बढ़ेगी? आप उसको कोचिंग खोल लेने दो ना, फिर किसी दिन छः महीने के अंदर आके तुम्हारी ड्यूटी है कि आके उससे पूछो बाबूजी रजिस्ट्रेशन करा लीजिए ना, कुछ नहीं फार्म मैंने भर दिया, अब एक बार पढ़ के देख लीजिए, कुछ चेंज करना तो कर दीजिए, फिर साइन कर दीजिए, हो गया। इंडिया में है ऐसा?
कैसे व्यापार बढ़ेगा, कैसे अर्थव्यवस्था मजबूत होगी? ये सिस्टम क्यों नहीं लागू हो सकता? आप दुकान शुरू करिए, बैंक वाला आएगा, बाबूजी लोन चाहिए क्या? चाहिए तो ले लीजिए, कितना चाहिए? पचास करोड़ ले लीजिए। यहाँ लोन लेने में लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी रखिए। तो ये सब विनियामक की भूमिका जो है ज़्यादा वो है। तीसरी चीज़ कि अपने यहाँ कोई भी प्रोजेक्ट शुरू होता है तो कतई नहीं कहा जाता कि कब ख़त्म होगा, कहा जाएगा कि तीन साल में ख़त्म होगा। तीन साल बीत जाएगा तो कोई कहेगा छः महीना और बढ़ा दीजिए, छः महीने में हो जाएगा साढ़े तीन, फिर रिवाइज होगा साढ़े छः। आपको सुन के अनुज ताजुब होगा कि इस देश में आज भी परियोजनाओं को पूरी करने का एवरेज आयु क्या है? तेरह वर्ष है। लाल बाबू बाप रे बाप कह रहे हैं, वो यही निकलेगा सुनने में के बाद। ये सरकारी डाटा है। तेरह वर्ष लग जाता है औसतन, कोई छः साल में हो जाता है, कोई दो साल में हो जाता है, कोई अठारह साल लग जाता है, लेकिन तेरह वर्ष अब आप सोचिए कि कैसे काम होगा। और सिंगापुर जाइए तो वहाँ दिखाएगा कि ये ब्रिज जो बन रहा है इसका समाप्त होने का या प्रोजेक्ट कंप्लीशन डेट लिखा रहेगा कि एक एक चौबीस, और उसके नीचे लिखा रहता है, पूरा इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड पर डिस्प्ले रहता है बड़ा बड़ा, और नीचे रहता है कि हाउ मैनी डेज मोर, तो यहाँ आएगा दो सौ बीस दिन, अगले दिन जाइएगा तो हो जाएगा दो सौ उन्नीस दिन, फिर अगले दिन देखिएगा दो सौ अठारह दिखाएगा। ऐसे करते करते जीरो आएगा, जिसने पूरा नहीं किया उसका हीरो बना देगा। आप आम आदमी पूछ सकता है। यहाँ कभी आपने सोचा होगा कि ये इस टाइप का कंसेप्ट लागू हो सकता है? हम उल्टा पूछते हैं कि कितना साल लगेगा भाई? दो साल। अच्छा, दो साल जब पूरा है तब तक हमारा ट्रांसफ़र हो जाएगा, अनुज आ जाएगा, उससे पूछा जाएगा अरे तो अभी तो ज्वाइन किए, देखता हूँ कि कितने दिन लगेगा, अब क्या बताऊँ मैं अभी, अभी पहले समझ तो लूँ, बात भी सही है। तो कहेगा दो साल में तो कुछ किया नहीं है साहब, एक साल और लगेगा, तीन साल हो गया, ऐसे बढ़ता रहता है। तो ये सिस्टम अपने देश में नहीं है, क्योंकि विनियामक की भूमिका जो है खतरनाक है। वो इंस्पेक्टर राज न गया है, प्रैक्टिकली नहीं गया है, थ्योरेटिकली भी नहीं गया है, और सरकार उस चीज़ को जो है बहुत ज़्यादा इन्फोर्स नहीं करती, क्योंकि सरकारी सेवक जो है डरता है, इसलिए विजिलेंस और सीबीआई से।
अगर आप कोई फाइल, हम जैसे हमें खूब पता है, हमने कोई काम किया पॉजिटिव तो लोगों ने, साथियों ने ये डाउट क्रिएट किया कि आप ही क्यों लगे रहते हैं, आज तक तो कभी किसी ने सोचा ही नहीं। तो आप जब कोई चीज़ एक्स्ट्रा करते हैं सरकार में, भारत में, तो आपको शंका के दृष्टि से देखा जाने लगता है, कुछ चक्कर है गुरु इसका। तो फटाफट दो तीन टर्म और है, लेकिन बहुत टाइम लगेगा इसको बताने में। बताने के लिए तो मैं एक मिनट बता दूं। अर्थव्यवस्था के प्रकार है पारंपरिक, कमांड, मिश्रित, बाजार। पारंपरिक मतलब जो बार्टर सिस्टम था, जो आज भी पेस्टोरल स्टेज है, एग्रीकल्चरल स्टेज है। कमांड जिसको सरकार जो है कमांड करती है, पी एस यू हो गया, जिसमें सरकार के समादेश, आदेश, निर्देश से जो कंट्रोल होता है, जैसे पब्लिक सेक्टर एग्जाम्पल हो गया। पारंपरिक एग्जाम्पल हमने दे दिया। मिश्रित मतलब जहाँ private sector, public sector, central central public sector enterprise है, B H L, N T P C, SAIL well और अदानी अंबानी दोनों काम करते हैं, एक पूंजीवाद एक समाजवाद की तरह, उसको मिश्रित बाजार आप समझ गए, खेल खत्म। लेकिन ऐसे नहीं करूँगा क्योंकि उसमें बहुत तथ्य छुपे हुए हैं। तो क्लास को यहीं पे विराम देते हैं। दूसरी क्लास हमारे फैकल्टी आ गए हैं, उनका स्वागत है। तो फिर मिलते हैं। Prisha IAS का App Download करिए और उसके तमाम मुफ्त वाले फीचर को एंजॉय करिए, और जो पेड वाले फीचर धीरे धीरे आ रहा है, हम लोग टेस्ट सीरीज़ ला रहे हैं और हिंदू अखबार वाला भी आज जैसे डिमॉन्स्ट्रेट किया, उसकी तरफ बढ़ेंगे। तो अपना भला करिए। और आप हमारा लेक्चर सुनने के बाद ये तो आप महसूस कर ही रहे होंगे कि भाई बंदे में दम है, क्योंकि ये ब्यूरोक्रेसी में उसका अंग है, बाकी कुछ नहीं है। बाकी अगर आप हमारी जगह होते तो आप हमसे ज़्यादा बेहतर बता सकते थे, क्योंकि वो अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिली, तो इसलिए थोड़ा सा फ़र्क है, बाकी कुछ नहीं है। तो Prisha IAS coaching ज्वाइन करिए थ्रू ऑनलाइन ऑफलाइन, और App Download करिए प्ले स्टोर पे Prisha IAS. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।